हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में रमज़ान इफ्तार स्पेशल एक स्नैक बनाने की रेसिपी जिसमें बनाऊँगी आलू पॉप्स। इसे आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही आसान सी रेसिपी है और बहुत कम चीज़ों से बनकर तैयार होती है। तो इस झटपट आसान रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप भी। चले कैसे बनाना है सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें एक पैन लेनी है जिसमें हमें वन टीस्पून साबुत धनिया लेना है, इसी के साथ वन टीस्पून साबुत ज़ीरा लेना है। फ्लेम हाई कर कर इन दोनों को हमें आधे से एक मिनट तक ड्राई रोस्ट कर लेना है। जैसे ही इनके चटकने की खुशबू आने लगेगी, अच्छे से भुनने की फ्लेवर आ जाएगी, बस इसका फ्लेम ऑफ कर लीजिएगा और इसको निकाल कर ट्रांसफ़र कर लीजिएगा। आप चाहे तो ग्राइंडर जार में भी इसको क्रश कर सकते हैं, नहीं तो या फिर इस तरह से मोटर और पेसल में आप इसको डालकर दरदरा कूट लीजिएगा। बस हल्का सा पाउडर फॉर्म में आ जाता है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है और ये मसाला रेडी हो जाता है। तो देखें इस तरह का ये मसाला रेडी हो गया, इसको साइड पे कर लीजिए। अभी यहाँ पे एक बोल में आपको मटर लेने हैं, तो हाफ़ कप मैंने उबले हुए मटर लिया हुआ है और तकरीबन इसको मैंने पाँच से दस मिनट तक बॉईल कर लिया था। इस तरह से बॉईल होने से क्या होता है ना कि ये ईज़िली मैश हो जाता है। जब ये मटर मैश हो गया है तो इसमें मैं कुछ चीज़ें ऐड कर रही हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे इसमें प्याज ऐड करूँगी। तो एक मीडियम साइज़ की प्याज चॉप करके डाली है मैंने, थोड़ा सा हरा धनिया और दो पीस हरी मिर्च बारीक काट कर डाली है। इसी के साथ मैं इसमें तीन चार आलू ले रही हूँ जिसको मैंने बॉईल करके ग्रेट कर लिया है। और अब इसमें ये मसाला डालूँगी जो मैंने अभी कूट कर रखा था। साथ ही काला नमक वन टीस्पून डालना है, चाट मसाले का पाउडर वन टीस्पून ऐड करना है, पिसी हुई लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून ऐड करनी है, भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून, तकरीबन एक छोटे चम्मच या हस्ब ज़रूरत टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाला है मैंने। और बस इसी के साथ एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ मैं। अब ये जो आलू और मटर है इसको मसाले अच्छे से मिलाकर मिक्स कर देने हैं, जिससे आलू का फ्लेवर बहुत अच्छा आए और बहुत ही चटपटा tasty सा स्टफिंग बनकर तैयार हो। तो यहाँ पे आप मटर डालकर आलू बनाइएगा फ्रेंड्स, बहुत अच्छा लगता है। अगर आप मटर नहीं है आपके पास में तो बिना मटर के भी ये आलू इसी तरह से बनाएंगे तो बहुत चटपटा tasty सा बनेगा। तो आलू को अच्छे से मिलाकर मसाला मिला दीजिए और अब इसको साइड पे कर लीजिए। अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जहाँ पे हमें ब्रेड स्लाइसेस लेने होंगे। तो ब्रेड से मैं ये स्नैक बना रही हूँ जिसे आप झटपट इफ्तार के टाइम पे इसको बना सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमें क्या करना है कि ब्रेड को राउंड कट कर लेना है और इसका जो वेस्ट पार्ट निकला है इसको हमें डिस्कार्ड नहीं करना है, इससे ब्रेड क्रम्स बना लेने हैं। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पे पेयर में कट कर लिया है और अब मैं इसका हर एक पेयर ओपन कर कर सबसे पहले आलू का स्टफिंग लगा रही हूँ। तो जो राउंड हमने बना कर रखा था ना उसके ऊपर आलू का बहुत अच्छे से मसाला लगा दीजिए। तकरीबन एक से दो बड़े चम्मच आपको ये मसाला लगा देना है। अच्छे से पूरा स्प्रेड कर दीजिएगा। जब आपने स्प्रेड कर दिया तो आपको लेना है आइसक्रीम स्टिक और इसके ऊपर लगा देनी है। तो आलू ईजिली चिपका लेता है, इसीलिए पूरा चिपक जाएगा ये। और अब इसके ऊपर आपको स्लाइसेस में अंडे रखने हैं। अंडे के ऊपर हमें थोड़ा सा फ्लेवर के लिए मिर्ची और नमक डालनी है, तो स्प्रिंकल कर दे रही हूँ मैं। और इसी के साथ मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा पास्ता सॉस लिया हुआ है फ्रेंड्स।
जो दूसरा ब्रेड स्लाइस है ना, उसको हम जो कवर करेंगे, उससे पहले हमें इसमें एक फ्लेवर देना है जो कि सॉस का फ्लेवर होगा। तो बहुत tasty लगेगा, इसीलिए आपके पास में पिज़्ज़ा सॉस या टमाटो केचप है तो वो भी डाल सकते हैं। और डालकर इसको पूरा अच्छे से स्प्रेड कर दीजिए। अब देखें, ये अच्छे से चिपक जाएगा, इसमें आपको एडिशनल एक्स्ट्रा ग्लू वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या फ्लावर पेस्ट। तो सारे ब्रेड स्लाइसेस पे मैंने सॉस लगा लिया है और अब मैं एक उठा रही हूँ और इसको कवर कर दे रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हल्का सा दबा दीजिएगा क्योंकि ये फ्रेश ताज़े ब्रेड हैं, बहुत ही ईजिली से चिपक जाते हैं और इसमें आपको कोई भी फ्लावर पेस्ट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो सारे मैं इसी तरह से बना लेती हूँ। लेकिन यहाँ पे जो मैं एक और बनाना बता रही हूँ, उसमें एक ट्विस्ट है फ्रेंड्स। इसी तरह से मैंने आलू का जो स्टफिंग है, वो सब पे लगा लिया है और अब इसके ऊपर मैं आइसक्रीम स्टिक लगा रही हूँ। अगर आपके पास में आइसक्रीम स्टिक नहीं है तो फिर आप बिना इसके भी बना सकते हैं। और बीच में हमें फिर से अंडा लगाना होगा तो अंडे को बिल्कुल थिन स्लाइसेस में मैंने कट कर कर यहाँ पर डाल दिया है। इससे फ्लेवर आता है और इसी के साथ मैं यहाँ पे जो हमारा पिज़्ज़ा सॉस था, वो डाल रही हूँ। पिज़्ज़ा सॉस तकरीबन एक एक छोटे चम्मच मैंने डाला है और डालकर मैं इसको पूरा स्प्रेड कर दे रही हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो भी सॉस पसंद है, जो कि आपके फेवरेट सॉस है, वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। और अब इसके ऊपर हमें चीज़ स्लाइस रखनी है। तो यहाँ पे अगर आपको अंडा नहीं पसंद है फ्रेंड्स तो आप चीज़ स्लाइस रख सकते हैं या अंडा आपको पसंद है तो उसके बावजूद भी आप चीज़ स्लाइस रख सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अंडे पे फिर से हमें चिली फ्लेक्स या चिली पाउडर या नमक डालना है और इसी के साथ दूसरा जो ब्रेड स्लाइस है, उससे हमें इसको कवर कर देना है। हल्का सा दबा देना है जिससे ये पूरा सील हो जाए और कहीं पर से स्टफिंग बाहर नहीं निकले। तो देखा फ्रेंड्स, आपको मैंने दो तरह से इसको बनाना बताया है फ्रेंड्स, जो आपको अच्छा लगा वो आप ट्राई कीजिएगा और इसी तरह से सारे आपको पॉप्स बनाकर तैयार कर लेने हैं। तो मैंने तीन को बिना चीज़ के बनाया और तीन मैंने चीज़ डालकर बनाया है। और अब यहाँ पे मैं एक इसका नेक्स्ट स्टेप में जो प्रोसेस है वो कर लेती हूँ, जिसके लिए हाफ़ कप मैंने रिफाइंड फ्लावर ली हुई है और इसमें अब मैं चिली फ्लेक्स और नमक ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ मैं इसमें थ्री फोर्थ कप पानी ऐड कर रही हूँ और इसको लगातार मिलाकर विस्क कर लूँगी, जिससे इसमें लम्स नहीं पड़े और बहुत अच्छा स्लरी बनकर तैयार हो जाए। ये जो स्लरी हम बना रहे हैं, यह हमारे जो आलू पॉप्स हैं उनको हमें डिप करना है, इसीलिए हमें ये तैयार करना पड़ता है। और बस इसको इस तरह से देखें, इस तरह की कंसिस्टेंसी का ये बैटर रेडी है, इसको साइड पे कर लीजिए। और अब लीजिए ब्रेड क्रम्स, जो कॉर्नर निकले थे ना फ्रेंड्स, उसके मैंने ब्रेड क्रम्स बना लिया है। और अब मैं एक एक पॉप्स ले रही हूँ, उसको मैं सबसे पहले स्लरी में डिप करूँगी। तो दोनों तरफ जो ब्रेड स्लाइसेस है वो अच्छे से कोट हो जाना चाहिए। और उसके बाद आप क्या करें कि डायरेक्ट ब्रेड क्रम्स में डालकर इसको दूसरे हाथ से ब्रेड क्रम्स इसके ऊपर लगा दीजिए, जिससे ये पूरा अच्छे से कोट हो जाएगा और कहीं पर से ये खुलेगा नहीं, स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगा। ये देखिए बहुत अच्छे से कवर हो गया और इसी की वजह से हमारे जो आलू पॉप्स है बहुत ज़्यादा क्रिस्पी करारे बनकर तैयार होंगे। तो इसी तरह से एक एक कर कर हमें सबसे पहले स्लरी में डिप करनी है जिससे ब्रेड थोड़ा गीला हो जाता है और ब्रेड क्रम्स ईजिली उसके ऊपर चिपक जाता है। तो आपको यही प्रोसेस अच्छे से कर लेने हैं फ्रेंड्स, जैसा मैं वीडियो में दिखा रही हूँ। तो ये जो स्नैक है ना फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मज़े का लगता है और सिर्फ आलू से, अंडे से आप जो भी ट्विस्ट डालना चाहें वो डालकर इसको बना सकते हैं। बहुत ही नया है, बहुत अमेजिंग है। मैंने इसी तरह का पिज़्ज़ा पॉप बनाया था जो कि आपको पसंद आया, इसीलिए मैंने आलू पॉप को बिल्कुल न्यू रेसिपी आपको दी है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलें फिर अब इसको फ्राई करने की तरफ, जहाँ पे हमें शैलो फ्राई करने के लिए ऑयल गर्म कर लेना है। तो मैंने ऑयल गर्म कर लिया है और जब अच्छा ये मीडियम हॉट गर्म हो गया तो मैंने यहाँ पे इसको डाल दिया है। फ्लेम लगातार हाई रखिएगा फ्रेंड्स और एक से डेढ़ मिनट बाद में इसकी साइड चेंज कर दीजिएगा, जिससे ये दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो पाए। और ये देखें ब्रेड के बावजूद बने होने की वजह से बहुत प्यारा कलर आ गया है, क्रिस्पी सा हो गया है ये। तो बस इस तरह का सुनहरा कलर हो जाए तो आप इसको निकाल लीजिएगा। देखिए सेकेंड बैच में मैंने ज़्यादा बैच में फ्राई कर लिया है, जिससे क्योंकि स्पेस था इसमें, तो बहुत अच्छे से ये भी फ्राई हो गया है, सब तरफ से कलर आ गया है और मज़ेदार आलू पॉप बनकर तैयार है फ्रेंड्स। तो इसमें बहुत सारे फ्लेवर हैं, चटपटा आलू, ऊपर से अंडा और उसके साथ ही हमने चीज़ का फ्लेवर भी इसमें दिया है। तो जो आपको पसंद है वो आप अपने हिसाब से बनाकर देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही मज़े का लगेगा, बच्चे बड़े सभी शौक से खाएंगे। तो रमज़ानों में इफ्तार पे एक बार ये स्नैक ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप। सिंपली आप इसको टोमेटो केचप के साथ में सर्व कीजिए, बहुत ही मज़े का लगेगा। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, मेरे कहने पे आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें, उम्मीद है आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा, ट्राई कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को मेरे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अब मैं आपको इसको तोड़ कर दिखाती हूँ, बहुत ही मज़े का है फ्रेंड्स, आलू बहुत tasty है। देखें फ्राई कितने अच्छे से हुआ है, बिल्कुल इवन सा कलर दोनों तरफ आया है और बहुत क्रिस्पी है और बहुत ही मज़ेदार है। तो एक बार ये स्नैक ज़रूर बनाएं आप, आपको भी ये बहुत पसंद आएगा। इसी तरह की और भी इफ्तार की रेसिपीज़ मैंने चैनल पर डाली हुई हैं, तो अगर आपने नहीं देखी हैं तो प्लीज़ आप जाकर देखें, चैनल विज़िट करें, वहाँ पे कुछ अच्छा नहीं आपको ज़रूर मिलेगा। तो रेसिपीज़ ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, लाइक कीजिएगा और अपने फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.